आज दो जो चटनियों की रेसीपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, उसके बिना तो खाने की हम कल्पना भी नहीं कर सकते। यानी कि साउथ में मशहूर हैं बहुत सारी चटनियाँ, उनमें से दो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ और दोनों ही चटनियाँ बहुत ही मस्त हैं। इन्हें हम दाल चावल से लेकर रोटी से लेकर सांभर, इडली, बड़ा किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की रेसीपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। और आज हम चटनियों की दो रेसिपियाँ शेयर कर रहे हैं। रेसीपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड के साथ भी शेयर करें। चटनियाँ बनाने के लिए हमें गैस की तरफ चलना होगा। तो सबसे पहले हम बना रहे हैं यहाँ पर रोस्टेड मूंगफली और चना दाल की बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट सी चटनी। इसको बनाने के लिए हम एक पैन में तेल लेंगे और दो चम्मच के बराबर यहाँ पर कच्ची वाली मूंगफली और साथ ही में हम यहाँ पर लेंगे एक चम्मच के बराबर चना दाल और एक ही चम्मच लेंगे उड़द दाल। इसके छिलके हटे हैं तो दोनों ही चीज़ें एक एक चम्मच।
मैं छोटी चम्मच में ले रही हूँ साबुत वाला जीरा, इसको आप स्किप भी कर सकते हो, इससे ना चटनी का बहुत अच्छा स्वाद भी बढ़ता है। साथ में यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्च कलर बहुत अच्छा देगी और इसका ना भूनने के बाद बहुत ही अच्छे से स्वाद आता है चटनी में। इनको भी हम साथ ही भून लेते हैं। तो मसाले तो हमारे अच्छे से रोस्ट हो गए, दालें भी साथ में मूंगफली जो लाल मिर्च हमने डाली थी अच्छे से भून गई। इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं, हल्का सा इसको ठंडा करेंगे। अब बना लेते हैं चटनी। तो चटनी बनाने के लिए हमें और भी चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। तो सबसे पहले यहाँ पर लेंगे ग्राइंडिंग जार। मैं छोटा वाला ग्राइंडिंग जार ले रही हूँ और दो बड़े चम्मच मैं ले रही हूँ यहाँ पर रोस्टेड चना दाल। इससे चटनी की एक तो स्वाद बढ़ेगा, दूसरा इसकी क्वांटिटी भी बढ़ेगी। नारियल ले रही हूँ दो बड़ी चम्मच, इसका हमने बाहर का छिलका हटा लिया था, इसको भी ऐड करेंगे। अब डाल देते हैं यहाँ पर जो हमने सारे मसाले भून रखे थे, इनको भी ऐड करेंगे। चाहे तो यहाँ पर थोड़ा सा खट्टा आपको यहाँ पर चटनी चाहिए तो थोड़े से यहाँ पर इमली का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या फिर कुछ बूंदे यहाँ पर नींबू की भी डाल सकते हैं। सारे मसाले हम मिला लेते हैं, हल्का सा नमक भी ऐड करेंगे। छोटी चम्मच यहाँ पर नमक ले रही हूँ, नमक आवश्यकता लगेगी तो बाद में यहाँ पर टेस्ट करने के बाद हम चटनी बनाने के बाद बाद में ऐड कर सकते हैं। थोड़ी सी स्वीटनेस के लिए मैं चीनी भी ले रही हूँ। अब ग्राइंड करने के लिए हम यहाँ पर पानी लेंगे, तो मैं एक कप पानी ले रही हूँ। आवश्यकता लगेगी ना तो ग्राइंड करते टाइम थोड़ा थोड़ा करके पानी का इस्तेमाल करेंगे। और चटनी जितनी थिक और थिन हमें चाहिए उसके हिसाब से हम यहाँ पर चटनी में पानी का इस्तेमाल करेंगे। चटनी को हमने यहाँ पर ग्राइंड कर लिया, बहुत ही अच्छा कलर भी आता है और इसका स्वाद का तो कहना ही क्या। चटनी तो बन के तैयार हो गई है। साउथ में जितना फेमस यहाँ का खाना होता है उतनी यहाँ की चटनी आती। अब इसमें तड़का लगाते हैं। तो मैं तड़का पैन ले रही हूँ, एक चम्मच यहाँ पर तेल, सिंपल सा vegetable तेल। तेल गर्म हो जाएगा ना, फिर इसमें ऐड करेंगे हम राई के दाने या फिर सरसों के दाने या फिर जीरा के दाने भी इस्तेमाल कर सकते हैं। राई के दाने अच्छे से चटक भी गए हैं। अब डाल देते हैं यहाँ पर सूखी लाल मिर्च। सूखी लाल मिर्च का बहुत ही अच्छा दिखने में भी अच्छा लगेगा और इसका फ्लेवर भी अच्छा आएगा।
मिर्च बहुत अच्छे से भून भी गई है, हमने तोड़ के दो लाल मिर्च डाल दी थी। अब डाल देते हैं यहाँ पर करी पत्ता। करी पत्ता आप कट करके भी डाल सकते हो, लेकिन एंड में डालेंगे जब हम गैस बंद कर देंगे, नहीं तो पहले डाल देंगे तो करी पत्ते बिल्कुल काले पड़ जाते हैं, दिखने में भी अच्छे नहीं लगते और उनका फ्लेवर भी नहीं आता अच्छा।
अब तड़का हम सीधा डालेंगे चटनी में। चटनी तो बन के तैयार है। अब बनाते हैं दूसरी वाली चटनी,
प्याज टमाटर की चटनी। तो चटनी बनाने के लिए यहाँ पर एक पैन लेंगे गैस पे और सिंपल सा एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पर vegetable तेल। तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा। एक छोटी चम्मच यहाँ पर जीरा साबुत वाला, साथ में कुछ सूखी लाल मिर्च भी। तो दोनों को हम पहले अच्छे से यहाँ पर भून लेंगे। यहाँ पर हल्का सा यहाँ पर ब्राउन हो जाएगा जीरा, साथ में सूखी लाल मिर्च भी बढ़िया से भून जाएँगे। तब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। दोनों का बहुत अच्छा फ्लेवर जाता है प्याज और टमाटर की चटनी के साथ खासकर। प्याज हमने रफली कट कर लिया था, साथ में कुछ कलियाँ यहाँ पर लहसुन की भी। दो टमाटर भी ऐड करेंगे। टमाटर को भी मैंने यहाँ पर लंबे लंबे टुकड़ों में कट कर लिया था। साथ में यहाँ पर दो हरी मिर्च भी ऐसे तोड़ के डाल देंगे। तीखा हम अपने स्वाद के अनुसार कम और ज़्यादा कर सकते हैं। बस बढ़िया से इनको भूनेंगे, जितने यहाँ पर ये भूनेंगे प्याज और टमाटर साथ में जीरा और लाल मिर्च, हरी मिर्च, उतना इसका चटनी का स्वाद बढ़ेगा। स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। साथ में मेरे पास यहाँ पर थी धनिया की रूट, इसकी हमने पत्तियों का इस्तेमाल कर दिया है, इनको भी डालेंगे। साथ में एक गिलास अब बढ़िया से यहाँ पर पानी डालेंगे ताकि सारे यहाँ पर चीज़ें जो हैं सॉफ्ट हो जाएगी। प्याज, टमाटर, लहसुन और साबुत लाल मिर्च और ढक्कन लगा लेते हैं और दो से चार मिनट के लिए हम इसको कवर करके रखेंगे। दो चार मिनट बाद हम इसको चेक करेंगे। हमने इसका ढक्कन हटा लिया है तो सारी चीज़ें यहाँ पर अच्छे से सॉफ्ट भी हो गई। अब हम गैस कर देते हैं बंद और इसको रख देते हैं एक थाली या प्लेट में ठंडा होने के लिए। ये बढ़िया से ठंडे भी हो गए हैं। अब हम इसकी चटनी पीसेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पर लेते हैं एक ग्राइंडिंग जार और इसको डाल देते हैं। ये पूरी तरीके से जब ठंडा हो जाएगा तभी हम इसकी चटनी पीसेंगे। अब इसमें ढक्कन लगाएंगे और पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ऑलरेडी यहाँ पर सॉफ्ट है तो स्मूथ हमने इसकी चटनी भी पीस ली है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। बहुत ही बढ़िया कलर भी आया है, साथ में बहुत ही स्मूथ चटनी भी बनी है, बहुत ही स्वादिष्ट भी लगती है। अब इसमें
अब इसे धनिया की पत्ती से गार्निश करते हैं। तो दोनों चटनियाँ बन के तैयार हो गई है। रेसिपी बन के तैयार है। कैसी लग रही है? अच्छी लग रही तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली और फ्रेंड के साथ भी शेयर करें। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much friend.